हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका बेरी रसोई में आज हम बच्चों के पसंदीदा मैगी बेल वणाने जा रहे हैं जिसके लिए हमें यह सभी चीजें चाहिएं दो मैगी का टुकड़ा लिया है मैंने एक प्यास कटा हुआ दो टमार्टर बारी कट किये हुए हैं सेव भुजिया थोड़े से मुंगफली धनिया की पत्ती कटी हुई हरे मिर्च और आधे नीमबू का रस लेना है हमें और दोन मैगी को हम बार एक बार इक तोड लेंगे बिलकुल महीन करना है उसे एक दम छोटा-छोटा हो जाए उतना हमें दबा के उसे क्रश करना है कि रिखे इस तरीके से दबा के हमने तोड दिया है सारी मैगी को टुकडो में कर दिया है ये कुछ मूरी टाइप टुकड़े तो इसे हम थोड़ा सा फ्राइड कर लेंगे, एक दम, एक चोधाई चमच हमने ओयल डाला है, थोड़ा सा ओयल लगेगा, इसमें ज्जादा नहीं लगेगा, अब इसमें हम मैगी को भून लेंगे, रोस्ट करना है, थोड़ी देर ब्राउन हल्क के ब्राउन होने लगे, तब उतनी देर तक हमें इसे फ्राई करना है और उसके बाद और सारी जो मुफली है उसे भी हम फ्राई करेंगे वैसे भी मैगी का नाम सुनते ही बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं तो मैगी बेल बोलेंगे तो और भी ज्यादा खुश हो जाएंगे कि कौन सी नई चीज आ रही है खाने में स्नैक्स में तो आप शाम को बहुत ही इजली बन जाती है यह देखे मैंने पीनट भी थोड़ी से इसको भी रोस्त कर लेंगे ड्राई रोस्त करना है आप चाहें तो मैगी को भी ड्राई रोस्त कर सकते हैं कि वो ऐल की इसमें ज़्यादा जरूरत नहीं है तो लेकि मुफली भी हमारी रोस्त हो गई है अब बाकी की और चीजों को हम इसमें एड्ड कर लेंगे तो यह चॉप्ड ओनियन गया और जो हमने मिर्च काट कर रखी है अब वो भी इसमें एड्ड कर लेंगे यह बहुत ही क्वेक है इजी है शाम को आप बच्छों को बना कर कभी भी दे सकते हैं और यह बाकी सबी चीजें भी घर में एजीली और धन्या की पत्ती बहुत सारी धन्या की पत्ती इसमें लगेगी खाने में अच्छा लगना चाहिए तेस्टी सा इसलिए हमने बहुत सारा धन्या पत्ता ड़ाला इसमें आप इसमें और भी चीजे एड़ कर सकते हैं जैसे स्वीत कॉंड हो गया वह भी इसमें बहुत तेसदी लगता ह। करट केररेट बी डाल सकते हैं खीरा वह भी डाल सकते हैं तो यह इसमें की अक्रोंडिन नमक डाल से थोड़ाःम सा क्काण admire मागी में अक्काणि कें में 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 कें इसमें मैं चाट मसाला एड़कर बिस जज़ेटें करूंगी यह वन फ़ूर्ध तिस पूं गया चार्ट मसाला इन सब को देखते मिलाते ही देखे इसकी कलर देखकर ही आपको मुह में पानी आ जाएगा इतना टेस्टी सा ये बनता है अब ये जो आदे नीमु का रस है वो भी इसमें एड़ कर देंगे और मिर्च मैंने बच्चों के लिए स्नैक्स बनाया है इसलिए किया है अब ये सेव भुजिया जो आती है अलू भुजिया उसे भी हम एड़ कर लेंगे थोड़ी सी तो बच्चों के लिए बनाना है तो मिर्च कम ही डाले अब इसे कटे हुए टमार्टर ओनियंस से हमने इसे सजा रखा है तोड़ा सा ये रिखी और गार्निश के लिए जालू बुजिया है वो भी हम डालेंगे उपर से तो देखने में भी देखे ये अच्छे लगने चाहिए वैसे ही मैगी के नाम से बच्चे इसे खा लेंगे बहुत ही प्रेम से बहुत ही प्यार से खाएंगे इसे मैगी तो आप किसी भी तरीके से दीजिए बच्चों को बहुत ही पसंद आती है तो आप सब को ये आज की वीडियो हमारी कैसी लगी अच्छे लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और आप इसे ट्राइ करें आपको कैसा बनता है ये मैगी भेल हमें कमेंट बोक्स में जरूर बताएं फिर से मिलते हैं फ